अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आपने HDFC mutual fund का नाम जरूर सुना होगा। HDFC mutual fund Bharat के सबसे बड़े म्यूचुअल फंड हाउसेस में से एक है। ये म्यूचुअल फंड लगभग साढ़े छह लाख करोड़ का AUM manage करता है। इस वीडियो में हम आपको HDFC mutual fund की scheme HDFC non cyclical consumer fund के बारे में बताएंगे। नमस्कार, मैं हूं मनीष तनेजा और आप देख रहे हैं ZFunds। ZFunds जहां हैं आपकी इन्वेस्टमेंट्स सही और आसान। ZFunds जिस ऐप के हैं तीन फीचर्स। पहला फीचर डेली SIP। जी हाँ, जब हम कमाते रोज हैं, खर्चते रोज हैं, बचाते रोज हैं, तो क्यों ना रोज निवेश करें। आज ही ZFunds ऐप डाउनलोड करें और शुरू करें अपनी डेली SIP। इस फंड का दूसरा फीचर है लोन अगेंस्ट म्यूचुअल फंड्स। कहीं से भी की हो आपने म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट्स, उन सारी इन्वेस्टमेंट्स को कोलैटरल रखकर आप ले सकते हैं एक लोन। ये लोन डिसबर्स हो जाता है चार घंटे में आपके बैंक अकाउंट में। ये लोन अवेलेबल है ZFunds ऐप पे। और इस फंड का तीसरा फीचर है एक्सटर्नल portfolio. जी हाँ, कहीं से भी कभी भी आपने की हो म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट्स, वो सारी इन्वेस्टमेंट्स आप देख सकते हैं ZFunds ऐप के एक्सटर्नल portfolio सेक्शन में। तो आज ही ZFunds ऐप डाउनलोड करें, बात करें अपने ZFund expert से और जानें इन तीनों फीचर्स के बेनिफिट्स। भारत की आबादी लगभग 140 करोड़ है, यानी हमारे देश में रोटी, कपड़ा, मकान और सस्ते मोबाइल डेटा की बहुत बड़ी मार्केट है और ये मार्केट कई सालों तक बढ़ती रहेगी। रोजमर्रा की इन चीजों की डिमांड पर इकॉनमी यानी अर्थव्यवस्था के उतार चढ़ाव का बहुत ज्यादा असर नहीं पड़ता। इस डिमांड को पूरा कर रही हैं भारत की सबसे बड़ी और उम्दा कंपनीज, और इन कंपनीज में इन्वेस्ट करके इन्वेस्टर्स पा सकते हैं बेहतरीन returns. HDFC non cyclical consumer fund इन्हीं कंपनीज में इन्वेस्ट करता है। इस फंड का NFO आया था जुलाई 2023 में और इस फंड का AUM है लगभग 660 करोड़, 660 crore is the AUM of this fund. इस फंड ने अपने NFO investors को 24.36 लगभग साढ़े चौबीस परसेंट का रिटर्न दिया है। इस फंड का benchmark है BSE 500 total return index और इसके benchmark ने इसी दौरान 27.52 यानी साढ़े सत्ताईस परसेंट का रिटर्न दिया है। क्या fund management strategy फॉलो कर रहे हैं HDFC के फंड मैनेजर्स इन रिटर्न्स को जनरेट करने के लिए? HDFC के fund managers bottom up stock selection strategy follow करते हैं, यानी पहले रिव्यू किया जाता है उस कंपनी को जिस कंपनी में इन्वेस्ट करना कंसिडर किया जा रहा है, फिर देखा जाता है उस कंपनी की इंडस्ट्री को जिस इंडस्ट्री में वो कंपनी ऑपरेट कर रही है कि इस इंडस्ट्री में कितना ग्रोथ का स्कोप है, और उसके बाद देखा जाता है मैक्रो इकोनॉमिक एनवायरनमेंट को, यानी अर्थव्यवस्था के क्या हाल हैं। इस सिलेक्शन प्रोसेस के बाद ही HDFC के फंड मैनेजर्स portfolio में स्टॉक्स को ऐड करते हैं। ये फंड एक मल्टी कैप फंड की तरह मैनेज होता है, यानी इस म्यूचुअल फंड स्कीम में आप पाते हैं लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप स्टॉक्स। अप्रैल 2024 में इस फंड के AUM का 52% था लार्ज कैप स्टॉक्स में, नाइन नौ परसेंट था मिड कैप स्टॉक्स में और तकरीबन 37 परसेंट एक्सपोजर था स्मॉल कैप स्टॉक्स में। इस फंड की अगर सेक्टोरल होल्डिंग्स देखें तो हम पाएंगे कि इस फंड ने FMCG स्टॉक्स में तकरीबन 38 परसेंट एलोकेशन दिया हुआ है। Consumer Services में एलोकेशन है 19% का, Consumer Durables में एलोकेशन है 14% का, Healthcare sector में एक्सपोजर है 9% और टेलीकॉम सेक्टर में इस फंड ने 8% का एलोकेशन किया हुआ है। यानी ये फंड हमारी रोज़मर्रा की ज़रूरतों को पूरा करने वाली कंपनीज में इन्वेस्ट कर रहा है। इस फंड की Top holdings हैं Hindustan Unilever limited, ITC, Zomato, Titan और Godrej Consumer Products. आप सोच रहे होंगे पिछले एक साल में तो म्यूचुअल फंड स्कीम्स ने 80-90% तक का रिटर्न दिया है, उनके मुकाबले इस फंड का परफॉर्मेंस तो कोई खास नहीं है। आपका सोचना सही है, पर जब हम एक म्यूचुअल फंड का portfolio बना रहे होते हैं तो हम सारा पैसा एक ही स्कीम या एक ही तरह की कंपनीज में इन्वेस्ट नहीं कर सकते। हमें एक डाइवर्सिफाइड portfolio बनाना चाहिए। एक डाइवर्सिफाइड portfolio में रिलेटिवली लो ग्रोथ वाली पर लगातार ग्रो करने वाली और लगातार प्रॉफिट बनाने वाली कंपनीज में भी इन्वेस्टमेंट होना चाहिए। HDFC Non Cyclical Consumer Fund ऐसी ही एक म्यूचुअल फंड स्कीम है। इस फंड में इन्वेस्ट करने से पहले ध्यान दें, ये एक प्योर इक्विटी की म्यूचुअल फंड स्कीम है और ये एक वेरी हाई रिस्क कैटेगरी की म्यूचुअल फंड स्कीम है। इस स्कीम में तभी इन्वेस्ट करें अगर आपका इन्वेस्टमेंट होराइजन तीन साल या उससे अधिक है। कितना एक्सपोजर हो इस म्यूचुअल फंड स्कीम में आपका? क्या इस स्कीम में आप करें एसआईपी या करें लमसम, या कोई और ऐसी स्कीम है जो आपके फाइनेंशियल गोल्स अचीव करने में आपकी ज़्यादा हेल्प कर सकती है? इस सारी जानकारी के लिए आज ही ZFunds ऐप डाउनलोड करें और बात करें अपने ZFund एक्सपर्ट से। ZFunds, जहां है आपकी इन्वेस्टमेंट्स सही और आसान।
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.